Hello everyone, welcome back to Parcham. आज हम MCQ SERIES में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर कर रहे हैं, President of India. तो जितने भी आर्टिकल रिलेटेड हैं और जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट बनते हैं President of India से, वो सारे आज हम यहाँ पे कवर करेंगे। साथ ही साथ वीडियो के लास्ट में एक क्वेश्चन ऑफ द डे होगा जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है, क्योंकि आपको पता है अभी तक चौदह चौदह राष्ट्रपति फोर्टीन जो प्रेसिडेंट हैं भारत के रह चुके हैं और फोर्टीन नंबर के प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी हैं जो कि प्रेजेंट हमारे प्रेसिडेंट हैं। लेकिन आप सभी को पता है जैसे ही हमारा सेशन स्टार्ट होगा पार्लियामेंट का एटीन्थ जुलाई को प्रेसिडेंट इलेक्शन होने हैं और ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई तक जो है वो प्रेसिडेंट इलेक्शन के रिजल्ट आपके सामने आ जाएंगे। इसके अलावा मैंने आपको डिस्कस भी किया है कि NDA गवर्नमेंट ने द्रौपदी मुर्मू को जो है वो अपना रिप्रेजेंटेटिव बनाया है, मतलब प्रेसिडेंट पद के उम्मीदवार के रूप में खड़ी हुई है। वो सारी चीज़ें हमने देखी हैं, मतलब प्रेसिडेंट इलेक्शन अपने आप में न्यूज़ है, मतलब ये टॉपिक हमारे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो हम सारी बातें कवर करेंगे कि ऑर्डिनेंस क्या होता है, उसका ड्यूरेशन क्या है, वीटो के बारे में कितनी बार वीटो यूज़ हुई है, इमरजेंसी के बारे में क्या क्वालिफिकेशन होती है, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे कवर करने वाले हैं President of India से। क्लियर है? तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और अगर आपको आज की क्लास का PDF चाहिए है तो Parcham की website पे आपको PDF मिल जाएगा। बाकी मैं तो आपको यही सजेस्ट करूँगी कि अपने हैंड रिटन नोट्स को प्रिपेयर कीजिए जिससे पढ़ने में आपको आसानी हो, समझने में आपको आसानी हो। आप स्क्रीनशॉट को भी ले सकते हैं। सो, फटाफट एक बार लिंक को शेयर कर देंगे अपने फ्रेंड्स के साथ, क्योंकि हमारा टॉपिक स्टार्ट होने जा रहा है President of India, भारत के राष्ट्रपति से संबंधित सभी MCQ को कवर करेंगे। ठीक है, तो आपको याद रखना है फोर्टीन नंबर के प्रेसिडेंट है रामनाथ कोविंद जी। ओके, पहला क्वेश्चन है, which article of the Indian constitution say that there shall be president of India. हमारे भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में लिखा हुआ है कि भारत का राष्ट्रपति होना चाहिए? तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अगर हम कॉन्स्टिट्यूशन में पार्ट नंबर फाइव पे बात करते हैं, चैप्टर नंबर फाइव जो है उसमें हमें एग्जीक्यूटिव, हमारी कार्यपालिका मिलती है और हमारी जो एग्जीक्यूटिव होती है ना, उस पर हम सेकेंड वीडियो डिस्कस करेंगे। हमारी जो एग्जीक्यूटिव होती है उसमें प्रेसिडेंट भी होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा होती है। तो प्रेसिडेंट एग्जीक्यूटिव मतलब कार्यपालिका का एक मेंबर है, तो आपको इसलिए प्रेसिडेंट का नाम याद रखना है। तो चैप्टर फाइव में आपको एग्जीक्यूटिव मिलेगी, जहां पर आर्टिकल नंबर 52 से 78 तक आपको President of India, भारत के राष्ट्रपति से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन मिलेंगी। वहीं आर्टिकल नंबर 52 ये कहता है कि there shall be a president of India. यहाँ पे 52 कहता है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा और भारत कैसा है, रिपब्लिक है। भारत कैसा है, रिपब्लिक है, गणतंत्र है। इसका ये मतलब है कि भारत का जो सर्वोच्च नागरिक है, ये जो फर्स्ट पर्सन है इंडिया का, President of India, वो कैसा होगा, जन चुना हुआ होगा, मतलब इलेक्टेड होगा। इसलिए प्रेसिडेंट का क्या होता है, इलेक्शन होता है, क्योंकि रिपब्लिक होने के लिए जो हमारे भारत के सबसे ऊपरी व्यक्ति हैं, जो फर्स्ट पर्सन है, उनका इलेक्शन होना ज़रूरी है। अब यहाँ पर जो राष्ट्रपति का इलेक्शन होता है वो इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है, इस बात को भी आपको याद रखना है। तो हमने क्या सीखा कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा, ये बात आर्टिकल 52 में मेंशन की गई है, ठीक है। और इनका चुनाव होगा, इलेक्शन होगा, और कैसा इलेक्शन होगा, इनडायरेक्ट इलेक्शन होगा। अब आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चैप्टर 5 में आपको ये मिलेगा President of India. साथ ही साथ आर्टिकल 53 को भी जान लीजिए। आर्टिकल 53 कहता है कि जो सारी एग्जीक्यूटिव पावर होंगी, जो भी कार्यपालिका संबंधी शक्तियां होंगी, वो राष्ट्रपति के पास होंगी, प्रेसिडेंट के पास होंगी, और प्रेसिडेंट उन पावर का यूज़ खुद भी कर सकता है या उनके द्वारा चुने हुए जो कि प्रधानमंत्री हैं और कैबिनेट मिनिस्टर हैं, मंत्रिपरिषद है, वो उनकी पावर का यूज़ कर सकती है। तो आर्टिकल 53 में executive power of president of India के बारे में मेंशन किया गया है। साथ ही साथ हमारी जो तीनों सेनाएँ होती हैं, चाहे वो इंडियन एयरफोर्स हो, इंडियन नेवी हो या आर्मी हो, तो आपका तीनों सेनाओं का जो हेड होता है वो President of India होता है। सुप्रीम कमांडर आर्म फोर्स के कौन होते हैं? President of India होते हैं। नेक्स्ट सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is not match. इनमें से कौन सा जो है वो मैच नहीं है। पहला है आर्टिकल 54 प्रेसिडेंशियल इलेक्शन। आर्टिकल नंबर 54 में राष्ट्रपति के चुनाव के बारे में बताया। बिल्कुल चुनाव की प्रक्रिया जो है, चुनाव कैसे होगा, मतलब जो राष्ट्रपति के निर्वाचन में जो लोग भाग लेंगे, मतलब इलेक्टोरल कॉलेजियम में कौन-कौन व्यक्ति होंगे, कौन-कौन इन्हें वोट करेगा, तो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के बारे में आर्टिकल 54 में जिक्र मिलता है। आर्टिकल 55 कहता है manner of the presidential election, किस मैनर में, मतलब प्रक्रिया क्या होगी राष्ट्रपति के चुनाव की। जैसे कि हम बात करते हैं कि सिंगल वोट ट्रांसफरेबल मेथड होती है, या हम बात करते हैं कि एमपी और एमएलए की वोट वैल्यू के बारे में, तो पूरा जो मैनर है प्रेसिडेंशियल इलेक्शन का वो आर्टिकल 55 में मेंशन है। मतलब ऑप्शन ए और ऑप्शन बी तो करेक्ट हो गया। अब article number 60, procedure of impeachment of the president. अब राष्ट्रपति अगर संविधान के अगेंस्ट काम कर रहा है, कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट काम कर रहा है, तो उसको हटाने की जो प्रक्रिया होती है राष्ट्रपति को, वो इम्पीचमेंट कहलाती है। हिंदी में महाभियोग की प्रक्रिया उसे कहते हैं। तो ये बात आपको आर्टिकल 60 में ना मिलके आर्टिकल 61 में मिलती है। तो article number 61 impeachment of the president के बारे में बात करता है, मतलब ऑप्शन सी यहाँ पर गलत है। अब ऑप्शन डी भी देख लेते हैं। आर्टिकल 123 ऑर्डिनेंस के बारे में बात करता है। ऑर्डिनेंस को हम हिंदी में अध्यादेश कहते हैं। तो जो पावर President of India के पास होती है, वैसे ही कुछ कुछ पावर गवर्नर के पास होती हैं। जैसे कि प्रेसिडेंट जो होते हैं वो ऑर्डिनेंस जारी कर सकते हैं, अध्यादेश को जारी कर सकते हैं यूजिंग आर्टिकल 123। वैसे ही जो हमारे गवर्नर होते हैं, जो राज्यों में गवर्नर होते हैं, वो भी ऑर्डिनेंस जारी कर सकते हैं यूजिंग आर्टिकल 213। तो 123 राष्ट्रपति का ऑर्डिनेंस है और 213 में गवर्नर का, मतलब राज्यपाल का ऑर्डिनेंस है। तो दोनों आर्टिकल को आप साथ में याद रखेंगे तो ज़्यादा आसानी से याद होगा। मतलब यहाँ पे कौन सा मैच नहीं है, तो ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, जो कि मैच नहीं है। यहाँ पे हम एक बार इन आर्टिकल्स पे चर्चा करते हैं।
Article 56 term of office of president के बारे में बताता है कि राष्ट्रपति का पद, राष्ट्रपति अपने पद पर कितने समय के लिए रहेगा। तो कोई भी व्यक्ति अगर राष्ट्रपति बनता है तो वो अपने समय, अपने पद पर पाँच सालों के लिए रहेगा। मतलब टेन्योर कितना हो जाएगा प्रेसिडेंट का, फाइव इयर्स तक जो होगा टेन्योर होगा। लेकिन इलेक्शन कमीशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि राष्ट्रपति का टेन्योर खत्म होने से पहले नए इलेक्शन करा लिए जाएं। अगर राष्ट्रपति अपने पद पर नहीं होता है तो छः महीने के अंदर इलेक्शन हो जाने चाहिए। अगर प्रेसिडेंट बीमार है तो उसकी जगह वाइस प्रेसिडेंट जो होते हैं वो एज आ एक्टिंग प्रेसिडेंट काम करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं आर्टिकल 58 क्वालिफिकेशन ऑफ इलेक्शन और एज प्रेसिडेंट। अब इलेक्शन के लिए, प्रेसिडेंट के इलेक्शन के लिए क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए? तो कोई भी व्यक्ति जो भारत का नागरिक होता है, 35 इयर्स एज ग्रुप को पूरा कर चुका हो, एज को पूरा कर चुका हो, इंडिया का सिटीजन हो, कोई भी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट मतलब लाभ के पद पर ना हो, मानसिक रूप से असक्षम या फिर मेंटल डिसेबल ना हो, इसके अलावा लोकसभा का मेंबर बनने का क्वालिफिकेशन रखता हो, तो वो व्यक्ति भारत का राष्ट्रपति बन सकता है। तो क्वालिफिकेशन के बारे में आर्टिकल 58 में मेंशन है। Article 59 condition of president office के बारे में मेंशन है। आर्टिकल 60 जो है वो शपथ मतलब ओथ के बारे में मेंशन है। राष्ट्रपति को शपथ दिलाने का काम CJI chief justice of India करते हैं। अगर वो प्रेजेंट नहीं होते तो जो भी सीनियर मोस्ट, जो भी सीनियर मोस्ट सुप्रीम COURT का जज होता है वो राष्ट्रपति को ओथ दिलाने का काम करेगा। तो ओथ आर्टिकल 60 में है। आर्टिकल 61 जो है वो इम्पीचमेंट, राष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया से है, इम्पीचमेंट 61 से है। आर्टिकल 71, आर्टिकल नंबर 71 जो है वो बात करता है कि अगर कोई भी डिस्प्यूट की कंडीशन, कोई भी विवाद की कंडीशन बनती है प्रेसिडेंट इलेक्शन में या वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन में, क्योंकि जल्दी ही भारत में वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन भी होने वाले हैं और प्रेसिडेंशियल इलेक्शन भी होने वाले हैं, तो कोई भी विवाद की कंडीशन बनती है तो उन विवादों का निपटारा कौन करेगा? सुप्रीम COURT करेगा। ये बात आपको आर्टिकल नंबर 71 में देखने को मिलेगी। अब देखिए आर्टिकल नंबर 72। अब राष्ट्रपति के पास कई सारी और भी पावर्स होती हैं। राष्ट्रपति को पर्डन मतलब क्षमा करने की शक्ति होती है। अगर किसी व्यक्ति को मृत्यु दंड है, फांसी की सज़ा है, तो वो फांसी की सज़ा को कम कर सकते हैं, हटा सकते हैं, माफ़ कर सकते हैं, सज़ा को कम कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें पावर जो किसके पास है, प्रेसिडेंट के पास होती हैं आर्टिकल नंबर 72 में। जैसा कि मैंने कहा, जो पावर प्रेसिडेंट के पास होती है सिमिलर उसी प्रकार की कुछ पावर जो है वो गवर्नर के पास भी होती हैं। तो यहाँ पर माफ़ करने की शक्ति प्रेसिडेंट के पास आर्टिकल नंबर 72 में है, वहीं गवर्नर के पास आर्टिकल नंबर 161 में देखने को मिलेगी। बस एक अंतर यहाँ पर है कि राष्ट्रपति किसी व्यक्ति की फांसी की सज़ा को माफ़ कर सकता है, लेकिन गवर्नर किसी भी व्यक्ति की फांसी की सज़ा को माफ़ नहीं कर सकता। सज़ा को कम कर सकता है, सस्पेंड कर सकता है, सज़ा का नेचर चेंज कर सकता है बस, लेकिन फांसी की सज़ा को माफ़ गवर्नर नहीं कर सकते, वो तो प्रेसिडेंट ही करेंगे। तो आपको आर्टिकल 72 और 161 को याद रखना है। तो ये कुछ आर्टिकल हैं जो कि हमारे President of India से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं कि किस आर्टिकल में आपको अटर्नी जनरल ऑफ इंडिया के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है। अटर्नी जनरल ऑफ इंडिया मतलब महान्यायवादी कहलाते हैं।
जो कि फर्स्ट लीगल ऑफिसर कहलाते हैं इंडिया के। फर्स्ट लीगल ऑफिसर कौन कहलाता है? फर्स्ट लीगल ऑफिसर कहलाते हैं attorney general of India. Attorney general of India को अपॉइंट करने का काम President of India करते हैं। कौन करता है? प्रेसिडेंट, भारत का राष्ट्रपति अटर्नी जनरल को अपॉइंट करता है। और अटर्नी जनरल जो है अगर अपना रिजाइन करना हो तो वो President of India को ही रिजाइन करते हैं। ठीक है, इनका कोई फिक्स टेन्योर नहीं होता है, ये प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट मतलब राष्ट्रपति की इच्छा के अनुसार अपने पद पर बने हुए होते हैं। और ये सारी बातें आपको आर्टिकल नंबर 76 में देखने को मिलेंगी। तो अटर्नी जनरल ऑफ इंडिया के बारे में आपको कहाँ मिलेगा? आर्टिकल नंबर 76 में देखने को मिलेगा। रिसेंटली मैंने करंट अफेयर्स में आपको डिस्कस किया था कि भाई भारत के जो फिफ्टींथ नंबर के अटर्नी जनरल हैं के के वेणुगोपाल जी, उनका टेन्योर अभी तीन महीने के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है। मतलब ये जो टॉपिक है ये करंट अफेयर्स का टॉपिक भी बनता है, इसलिए आपको इसे याद रखना है। ठीक है, एम सी सीतलवाड़ जो है वो पहले अटर्नी जनरल थे इंडिया के। अटर्नी जनरल के पास एक पावर होती है, क्या पावर होती है? अटर्नी जनरल जो होते हैं वो लोकसभा, राज्यसभा किसी भी सेशन में बैठ सकते हैं, लेकिन वोटिंग करने का अधिकार नहीं होता है। इनफैक्ट किसी भी हाई COURT, सुप्रीम COURT या किसी भी न्यायालय में जाके वकालत कर सकते हैं, अपना जजमेंट मतलब अपना फैसला, अपना जो भी सजेशन है वो दे सकते हैं। तो ये power attorney general of India के पास होती है। कहाँ पर मेंशन है? आर्टिकल नंबर 76 में मेंशन है। साथ ही साथ सुप्रीम COURT का जज बनने के लिए जो क्वालिफिकेशन होनी चाहिए वही क्वालिफिकेशन अटर्नी जनरल के बारे में भी होती है। सुप्रीम COURT के जज के बारे में हम आगे की वीडियो में डिस्कस करेंगे। What qualification should be become a president, कौन सी क्वालिफिकेशन यहाँ पे प्रेसिडेंट बनने के लिए होनी चाहिए या इनमें से कौन सी क्वालिफिकेशन प्रेसिडेंट की नहीं है? 35 इयर्स ऑफ एज, बिल्कुल सही बात है, 35 साल का होना चाहिए, भारत का नागरिक होना चाहिए, ऑफिस ऑफ प्रॉफिट लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए, ये बात सही है। लेकिन यहाँ पे लिखा है कि he should be eligible to be elected as a member of Rajya Sabha. Rajya Sabha का नहीं, लोकसभा का मेंबर बनने की क्वालिफिकेशन रखनी चाहिए प्रेसिडेंट के लिए। लेकिन अगर वही क्वेश्चन वाइस प्रेसिडेंट का होता तो वाइस प्रेसिडेंट के लिए जो है वो राज्यसभा का क्वालिफिकेशन होना चाहिए। ठीक है, याद रखेंगे प्रेसिडेंट के लिए लोकसभा और वाइस प्रेसिडेंट के लिए राज्यसभा। बाकी 35 साल दोनों के लिए, भारत का नागरिक दोनों के लिए है, तो ओनली ए एंड सी बिल्कुल सही हो जाएँगे, ऑप्शन डी। ठीक है, तो ये क्वालिफिकेशन यहाँ पर मेंशन है जो प्रेसिडेंट बनने के लिए होनी चाहिए। साथ ही साथ एक और चीज़ होती है यहाँ पर, पंद्रह हजार रुपये प्रेसिडेंट के पास होना चाहिए। ठीक है, उसके अलावा 50 और 50 का रेशियो होना चाहिए, 50 प्रपोजल होना चाहिए और 50 ही सेकेंडर होना चाहिए, मतलब 50 अनुमोदक होना चाहिए और 50 ही आपको प्रस्तावक होने चाहिए जो आपके नाम को प्रस्ताव करे और आपको 50 लोग जो वोट करें। ठीक है, तो ये 50-50 का रेशियो जो है प्रेसिडेंट के केस में चलता है, वहीं वाइस प्रेसिडेंट के केस में 20-20 का रेशियो देखने को मिलता है। तो ये दोनों रेशियो भी एग्जाम में पूछे जाते हैं, इनको याद रखेंगे। पूछा गया है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट गलत है। ठीक है, Elected and nominated member of the state legislative assembly participated in the presidential election.
नेक्स्ट है the union executive include the president, vice president, prime minister, attorney general of India. Impeachment may be initiative against the president for breach of uh, breach of constitution. Article 56 tenure of the president के बारे में बात करता है। तो आर्टिकल 56 तो बिल्कुल सही है, टेन्योर ऑफ द प्रेसिडेंट के बारे में बात करता है। इंपीचमेंट कब लगाओगे? जब वो कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट ब्रीच करेगा कॉन्स्टिट्यूशन को, ये बात भी सही है। यूनियन एग्जीक्यूटिव में president, vice president, prime minister, attorney general होते हैं, ये बात भी सही है। यहाँ पर प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के बारे में बात की जा रही है। प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में के बारे में अगर मैं बात करूँ तो राष्ट्रपति का जो इलेक्शन होता है उसमें दोनों हाउसेज मतलब लोकसभा और राज्यसभा के जो इलेक्टेड मेंबर हैं वो पा-, अ, वो वोट करते हैं। याद रखेंगे लोकसभा और राज्यसभा के इलेक्टेड मेंबर, ना कि नॉमिनेटेड मेंबर, क्योंकि हम सभी को पता है कि राज्यसभा में 12 व्यक्तियों को नॉमिनेट करने का काम प्रेसिडेंट करते हैं। ये 12 व्यक्ति जो है वो प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। आपको याद रखना है कि लोकसभा और राज्यसभा के केवल इलेक्टेड मेंबर जो है वो, अ, प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करेंगे। इसके अलावा सारे राज्यों की जो विधानसभाएं हैं, सारे राज्यों के विधानसभाओं के भी इलेक्टेड मेंबर, ना कि नॉमिनेटेड, इलेक्टेड मेंबर जो है वो राष्ट्रपति के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करेंगे। इसके अलावा दिल्ली और पुदुचेरी की भी विधानसभाओं के इलेक्टेड मेंबर जो है प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में पार्टिसिपेट करेंगे। तो पहला स्टेटमेंट यहाँ पे गलत हो जाता है क्योंकि नॉमिनेटेड मेंबर की बात की जा रही है और नॉमिनेटेड मेंबर आपने देखा चाहे वो लोकसभा के हों, राज्यसभा के हों या विधानसभा के हों, नॉमिनेटेड मेंबर प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में भाग नहीं लेते हैं। ऑप्शन ए बिल्कुल गलत हो जाएगा। ठीक है, तो ये सारी बातें आपको आर्टिकल 54 में देखने को मिल जाएंगी। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है? President is the head of the military force of the India. जैसे कि मैंने आपको कहा कि तीनों सेनाओं का प्रमुख राष्ट्रपति होता है, ये बात बिल्कुल सही है, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। President can appoint a commission to investigate into condition of S C and S T. तो शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के लिए जो national commission for schedule tribe और national commission for schedule caste होता है, उनके हेड को अपॉइंट करने का काम प्रेसिडेंट करते हैं, तो ये बात बिल्कुल सही है। इलेक्शन कमिश्नर को अपॉइंट करने का काम प्रेसिडेंट करते हैं। UPSC मतलब अखिल भारतीय सेवाओं के जो प्रमुख होते हैं उनको अपॉइंट करने का काम प्रेसिडेंट करते हैं। अलग-अलग देशों में जो हम अपने एम्बेसडर्स राजदूतों को भेजते हैं उनको अपॉइंट करने का काम राष्ट्रपति करते हैं। तो फाइनेंस कमीशन वित्त आयुक्त के प्रमुख को अपॉइंट करने का काम प्रेसिडेंट करते हैं। तो ये बिल्कुल सारे काम प्रेसिडेंट कर रहे हैं। ठीक है, तो ऑप्शन डी भी करेक्ट है, बी भी करेक्ट है, ए भी करेक्ट है। यहाँ पे लिखा है parliament can declare any area as a schedule area. कोई एरिया शेड्यूल एरिया है या नहीं, इस बात को डिसाइड पार्लियामेंट नहीं करती, प्रेसिडेंट करते हैं। तो यहाँ पर प्रेसिडेंट होना चाहिए, तो ऑप्शन सी गलत हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं, यहाँ पे पावर्स लिखी हुई है। जैसा कि मैंने कहा प्राइम मिनिस्टर और मंत्रिमंडल को अपॉइंट करने का काम करते हैं, राज्यों के गवर्नर को अपॉइंट करने का काम, अटॉर्नी जनरल को, कैग जो होता है कैग को अपॉइंट करना है, इलेक्शन कमिश्नर को अपॉइंट करना है, chairman of UPSC appointment, finance commission की अपॉइंटमेंट, है ना। ये सारी national commission for schedule caste, schedule tribe, other backward classes को अपॉइंट, उनके ऑफिशियल्स को अपॉइंट करने का काम प्रेसिडेंट करते हैं। इंटर स्टेट काउंसिल बनाने का काम जो है उनके हेड को अपॉइंट करने का काम भी प्रेसिडेंट करते हैं। कोई एरिया शेड्यूल एरिया है या नहीं, ये पावर भी जो है वो राष्ट्रपति के पास होती है। तो बहुत सारी एडमिनिस्ट्रेटिव पावर राष्ट्रपति के पास है, आपको इस स्लाइड में मिल जाएंगी। नेक्स्ट बात करते हैं, in which of the following article provision of national emergency is mentioned. तो यहाँ पे तीन प्रकार की इमरजेंसी भारत में लगाई जा सकती है, जो कि आर्टिकल 356, 352 और 360 में मेंशन है। पूछा गया कि नेशनल इमरजेंसी कहाँ पर है, तो नेशनल इमरजेंसी आपको आर्टिकल नंबर 352 में देखने को मिलेगी। ठीक है, प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट रूल अगर राष्ट्रपति शासन की बात करते हैं तो आर्टिकल 356 में देखने को मिलता है। वहीं अगर फाइनेंशियल इमरजेंसी की बात होती है तो फाइनेंशियल इमरजेंसी आपको आर्टिकल 360 में देखने को मिलेगी। तो तीन प्रकार की आपातकाल की घोषणा करने का अधिकार राष्ट्रपति को होता है। एक होता है राष्ट्रपति शासन, तो आर्टिकल 356 से राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है जब किसी भी राज्य में सही से तरीके से कानून व्यवस्था ना चल रही हो, उस केस में राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है। आर्टिकल 352 नेशनल इमरजेंसी होती है, राष्ट्रपति इसको लगा जा लगा सकता है। और आर्टिकल 360 जो है वो फाइनेंशियल इमरजेंसी होती है। हालांकि अभी तक फाइनेंशियल इमरजेंसी भारत में नहीं लगी है, लेकिन हाँ आर्टिकल 352 मतलब नेशनल इमरजेंसी का यूज हुआ है तीन बार। पहली बार हुआ था 1962 में जब इंडो इंडो चाइना वॉर चल रही थी, 1971 में जब इंडिया और पाकिस्तान की लड़ाई चल रही थी, और 1975 में इमरजेंसी लगाई गई थी इंदिरा गांधी जी के द्वारा। तो तीन बार यहाँ पे आर्टिकल 352 का यूज किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं, what is the official term of president's office. राष्ट्रपति अपने पद पर कितने समय के लिए रहता है, तो आंसर हो जाएगा पाँच सालों के लिए राष्ट्रपति को चुना जाता है। इनफैक्ट वाइस प्रेसिडेंट का भी टेन्योर जो होता है वो पाँच सालों के लिए होता है। ठीक है, तो ये सारी बातें यहाँ पे लिखी हैं। तो कोई भी व्यक्ति अगर राष्ट्रपति बनता है तो पाँच साल के लिए चुना जाता है। री इलेक्शन का प्रोविज़न भारत में देखने को मिलता है। अगर अमेरिका की बात करते हैं तो अमेरिका में कोई भी व्यक्ति दो बार से ज़्यादा राष्ट्रपति नहीं बन सकता, लेकिन भारत में ऐसा कोई भी क्लॉज नहीं है, कोई भी व्यक्ति कितनी बार भी राष्ट्रपति बन सकता है। लेकिन भारत में हमेशा एक, एक टेन्योर ही राष्ट्रपति ने खत्म किया है। अगर हम बात करते हैं केवल और केवल डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के बारे में, उन्होंने 10 साल तक भारत के राष्ट्रपति के रूप में, मतलब 2 साल का टेन्योर कवर करने वाले एकमात्र राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी हैं। राष्ट्रपति अपना रेजिग्नेशन जो है वाइस प्रेसिडेंट को देते हैं और वाइस प्रेसिडेंट अपना रिजाइन जो है वो प्रेसिडेंट को देते हैं। चलिए नेक्स्ट पूछा जा रहा है, what are the maximum number of term that a person can hold for a office of president. तो हमने देखा है नो लिमिट है यहाँ पे, कितनी बार भी राष्ट्रपति का चुनाव लड़ा जा सकता है।
ठीक है, तो ये बात यहाँ पे मेंशन है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी केवल एकमात्र ऐसे प्रेसिडेंट हैं जिन्होंने दो लगातार साल राष्ट्रपति के पद पर काम किया है। अगर हम बात करते हैं अपने तीसरे नंबर के प्रेसिडेंट के बारे में, डॉक्टर जाकिर हुसैन जी के बारे में, एक ऐसे राष्ट्रपति थे जो अपने पद पर रहते हुए, मतलब इनका टेन्योर खत्म नहीं हुआ था, अपने पद पर रहते हुए इनका निधन हो गया, इनकी डेथ हो गई थी। तो एकमात्र राष्ट्रपति डॉक्टर जाकिर हुसैन जी हैं। इसके अलावा भारत में नीलम संजीवा रेड्डी जी के बारे में अगर हम बात करते हैं तो नीलम संजीवा रेड्डी जो है वो निर्-, निर्विरोध चुने, चुने जाने वाले राष्ट्रपति हैं। साथ ही साथ ये पहले चीफ मिनिस्टर भी रहे हैं आंध्र प्रदेश के। प्रतिभा देवी सिंह पाटिल जो हैं वो पहली फीमेल प्रेसिडेंट रही हैं भारत की। इसके अलावा इंटरिम प्रेसिडेंट के रूप में भी वीवी गिरी, मोहम्मद हिदायतुल्ला का नाम आपको याद रखना है। ये लोग, इन लोगों ने जो है वो, अ, एक्टिंग प्रेसिडेंट की तरह भी काम किया है। अब पूछा जा रहा है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है मनी बिल के बारे में। They must be introduce on a prior recommendation of the president. Money bill को राष्ट्रपति की परमिशन से ही रिप्रेजेंट किया जाता है। They can originated in both house of the parliament. Money bill किसी भी हाउस से ओरिजिनेट किए जा सकते हैं। तो कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है? तो केवल पहला स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है। मनी बिल जो है केवल और केवल राष्ट्रपति की परमिशन से ही प्रेजेंट किए जाते हैं। यही तो रीज़न है कि मनी बिल के केस में वीटो पावर का यूज़ नहीं होता है, क्योंकि वीटो पावर मतलब मना करना, और राष्ट्रपति की रिकमेंडेशन से ही जब मनी बिल को पेश किया गया है तो राष्ट्रपति उस पर वीटो पावर यूज़ नहीं करते। तो इस बात को याद रखना है कि मनी बिल के केस में वीटो पावर यूज़ नहीं होता है। मनी बिल राष्ट्रपति की पीरियड परमिशन से ही, रिकमेंडेशन से ही पेश किए जाते हैं और मनी बिल को लोकसभा में ही ओरिजिनेट किया जाता है, लोकसभा में पास किया जाता है। और कोई बिल मनी बिल है या नहीं है, इस बात का निर्णय लोकसभा का स्पीकर लेता है। ठीक है, तो ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे। आर्टिकल 110 हमारे indian constitution का है, वहां पर आपको मनी बिल के बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। ठीक है, तो ये मनी बिल के बारे में सारी बातें लिखी हैं कि मनी बिल को लोकसभा में, अ, prior recommendation of president, uh, present किया जाता है। मनी बिल के संदर्भ में ज़्यादा पावर किसके पास होती है? लोकसभा के पास होती है। राज्यसभा के पास बहुत ही लिमिटेड पावर होती है कि मनी बिल को जब लोकसभा से पास कर दिया जाता है तो वो राज्यसभा में जाता है। राज्यसभा के पास इसे अमेंड करने का अधिकार नहीं होता और लिमिटेड 14 दिन का समय दिया जाता है। उस 14 दिन में मनी बिल को जो है वो इन्हें पास करना होता है। ठीक है, साथ ही साथ अपने सजेशन, अगर कोई करेक्शन वो चाहते हैं तो अपने सजेशन दे सकते हैं, लेकिन राज्यसभा के सजेशन को माने या ना माने ये लोकसभा पे डिपेंड करता है। तो राज्यसभा के पास मनी बिल के संदर्भ में बहुत ही लिमिटेड पावर है, लेकिन लोकसभा के पास ज़्यादा पावर होती है। नेक्स्ट है, what is the meaning of word veto. Veto का क्या मतलब होता है? वीटो का मतलब होता है मना करना, फॉरविट। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब भारत के राष्ट्रपति की बात करते हैं। जनरली चार प्रकार की वीटो होती हैं। अमेरिका के राष्ट्रपति के पास चारों प्रकार की वीटो होती हैं। अगर भारत के राष्ट्रपति की बात करते हैं तो भारत के प्रेसिडेंट के पास तीन प्रकार की वीटो है। तो भारत के प्रेसिडेंट के पास कितनी वीटो है? तीन वीटो है। कौन सी वीटो नहीं है तो अभी हम देख लेते हैं। क्वालिफाइड वीटो जो है वो भारत के राष्ट्रपति के पास नहीं होती है।
भारत के राष्ट्रपति के पास तीन वीटो हैं, एब्सोल्यूट वीटो, सस्पेंसिव वीटो और पॉकेट वीटो, जिसे जेवी वीटो भी कहा जाता है। एब्सोल्यूट वीटो की बात करते हैं तो absolute veto, the veto grants the president the power to reject a bill passed by the parliament. अगर कोई बिल पार्लियामेंट से पहुंचता है राष्ट्रपति के पास तो राष्ट्रपति उस पर साइन करने से मना कर सकते हैं, इसे हम एब्सोल्यूट वीटो कहते हैं। अ, अगर हम बात करते हैं 1954 में जब हमारे प्रेसिडेंट डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे तब उन्होंने पेप्सू एक्ट में एब्सोल्यूट वीटो का यूज़ किया था, मतलब 1954 में एब्सोल्यूट वीटो यूज़ हो चुका है। नेक्स्ट आता है सस्पेंसिव वीटो। सस्पेंसिव वीटो में अगर कोई बिल राष्ट्रपति के पास पहुंचाया जाता है साइन करने के लिए तो राष्ट्रपति इसे अमेंडमेंट करने के लिए वापस पार्लियामेंट में भेज सकते हैं, लेकिन पार्लियामेंट ने अगर अमेंडमेंट करके भेजा तो भी ठीक है, और अगर बिना अमेंडमेंट करे भी पार्लियामेंट उस बिल को वापस से राष्ट्रपति के पास पहुंचा दे तो राष्ट्रपति को फिर उस केस में दोबारा वीटो यूज़ नहीं कर पाएंगे, फिर उस केस में उस बिल पे उन्हें साइन करने ही पड़ेंगे। मतलब केवल एक ही बार आप सस्पेंसिव वीटो यूज़ कर सकते हैं। तो सस्पेंसिव वीटो हो गया। नेक्स्ट बात कर लेते हैं पॉकेट वीटो के बारे में। तो पॉकेट वीटो मतलब जेब में रख लेना, आपके पास कोई बिल आया और आपने ना हाँ बोला ना मना किया और उसको होल्ड करके, अपने डिसीजन को होल्ड करके रख लिया, आपके अपने पॉकेट में उस, अ, बिल को रख लिया, तो आपसे कोई क्वेश्चन नहीं पूछेगा कि आप उस बिल को कब पास करेंगे, पास करेंगे या नहीं करेंगे। तो ये कहलाती है पॉकेट वीटो, क्योंकि यहाँ पे कोई भी, अ, लिमिट डिफाइन नहीं है कि आपको इतने समय पे बिल पे साइन करने हैं, आपको नहीं करने हैं साइन, आप मत कीजिए। अगर हम बात करते हैं 1986 में ज्ञानी जैल सिंह के बारे में, जो हमारे राष्ट्रपति रह चुके हैं, उन्होंने डाक अधिनियम जो आया था ना, पोस्ट ऑफिस वाला बिल, उसमें उन्होंने पॉकेट वीटो का यूज 1986 में किया था। तो एक बार पॉकेट वीटो भी यूज हुआ है। Which among the following veto power is not granted to president? इनमें से कौन से वीटो पावर राष्ट्रपति के पास नहीं है? तो आंसर हो जाएगा क्वालिफाइड वीटो राष्ट्रपति के पास नहीं है। भारत के राष्ट्रपति के पास केवल तीन वीटो पावर्स हैं। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं, अच्छा वीटो पावर किस आर्टिकल में है? तो आर्टिकल नंबर 111, ट्रिपल वन में आपको वीटो पावर देखने को मिलेंगी। नेक्स्ट बात करते हैं, which article of the constitution empower the president to promulgate ordinance. Ordinance मतलब अध्यादेश जारी करने की जो शक्ति है राष्ट्रपति के पास, वो किस आर्टिकल में? अभी हमने देखा था आर्टिकल 123 में ऑर्डिनेंस जारी किया जा सकता है, ऑप्शन ए। अब ऑर्डिनेंस कब जारी किया जा सकता है, उसकी कुछ टर्म एंड कंडीशन होती हैं। अगर लोकसभा और राज्यसभा का सेशन ना चल रहा हो और किसी कानून की जरूरत हो तो उस केस में रा-, राष्ट्रपति एक ऑर्डिनेंस जारी करते हैं। ऑर्डिनेंस की भी वही पावर होती है जो किसी कानून की होती है, लेकिन ऑर्डिनेंस के केस में एक चीज़ ज़रूरी है, जैसे ही लोकसभा का या राज्यसभा का मतलब सेशन, पार्लियामेंट का सेशन शुरू होता है, तो सेशन शुरू होने के छः हफ्तों के अंदर उस ऑर्डिनेंस को पास करा देना चाहिए। अगर वो ऑर्डिनेंस पास हो जाता है तो कानून बन जाता है, अगर ऑर्डिनेंस को पास नहीं किया जाता है तो उसकी वैल्यू जीरो हो जाती है। इस बात को भी आपको याद रखना है। ठीक है, Who addressed the parliament after the Commencement of the first session after each general election. जब भी लोकसभा का इलेक्शन होता है, इलेक्शन कंप्लीट हुआ, नई मंत्री परिषद बनी, नई मिनिस्टर ऑफ काउंसिल बने, प्राइम मिनिस्टर बने, सब कुछ डिसाइड हो गया। तो यहाँ पे जो पहला सेशन होता है पार्लियामेंट का, उसको कौन एड्रेस करता है? तो president of India. Option C बिल्कुल करेक्ट होगा। इसके अलावा आप एक और आर्टिकल याद रख सकते हैं, आर्टिकल 108, एक एम्बुलेंस वाला आर्टिकल है ये, आर्टिकल 108। इस आर्टिकल में लिखा है ज्वाइंट सिटिंग। तो ज्वाइंट सिटिंग बुलाने का अधिकार केवल राष्ट्रपति के पास होता है। मतलब कोई भी बिल है, मान लेते हैं कोई बिल है और उस पर कोई भी डिस्प्यूट की कंडीशन बनी है, लोकसभा पास कर रहा है, राज्यसभा होल्ड करके रखा है, तो ऐसे केस में जब भी कोई कंडीशन बनती है तो उस केस में आप प्रेसिडेंट जो है वो ज्वाइंट सिटिंग बुला सकता है, ठीक है ना। ज्वाइंट सिटिंग का प्रोविजन आपको आर्टिकल 108 में मिलेगा। लेकिन याद क्या रखना है कि ज्वाइंट सिटिंग बुलाने का अधिकार तो राष्ट्रपति के पास होता है, लेकिन ज्वाइंट सिटिंग को चेयर करने का अधिकार लोकसभा स्पीकर का होता है, ठीक है। तो ये बात भी आपको याद रखनी है। Which among the following president died during the term at the office? तो कौन सा कौन से राष्ट्रपति ऐसे थे जिन्होंने अपने टेन्योर के समय ही उनकी डेथ हो गई? तो अभी हमने देखा डॉक्टर जाकिर हुसैन, ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा, जो कि हमारे प्रेसिडेंट थे और थर्ड मई 1969 को उनकी डेथ हो जाती है और उसके बाद एक्टिंग प्रेसिडेंट जो है वीवी गिरी को बनाया जाता है। The nomination of a candidate for election to office of president must be subscribe by at least. तो अभी हमने देखा है 50 प्रपोजर होना चाहिए, 50 सेकेंडर होना चाहिए, तो 50-50 का रेशियो होना चाहिए। ऑप्शन ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जो कि हमने पहले भी देखा है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, किस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के अंदर ये बात मेंशन की गई है कि जब आ, हम अमेंडमेंट की प्रक्रिया लाते हैं, मतलब आर्टिकल 368 के जरिए अगर हमने अमेंडमेंट किया है और इस अमेंडमेंट बिल को राष्ट्रपति के पास भेजा है तो राष्ट्रपति बाध्यकारी हैं, मतलब राष्ट्रपति को उस बिल पे साइन करने ही पड़ेंगे। ये बात हमने कॉन्स्टिट्यूशन में किस अमेंडमेंट के जरिए जोड़ी है? तो इंदिरा गांधी जी की गवर्नमेंट थी, तब वो एक अमेंडमेंट लेके आई थी ट्वेंटी फोर्थ नंबर को कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1971 में, और उन्होंने ये बात वहां पर लिख दी थी कि कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट का जो बिल होता है उस पर साइन करने के लिए प्रेसिडेंट बाध्यकारी है, मतलब इस बिल पे भी वीटो यूज नहीं हो सकता। जैसे कि मनी बिल पे वीटो यूज नहीं होता, वैसे ही आपके अमेंडमेंट बिल पे भी वीटो यूज नहीं किया जाएगा। आर्टिकल ट्वेंटी में ये बात मेंशन है, सॉरी अमेंडमेंट नंबर ट्वेंटी में ये बात मेंशन है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, तीनों सेनाओं के प्रमुख के बारे में पूछा जा रहा है, तो हमने देख लिया है इंडियन आर्मी, नेवी और एयरफोर्स के चीफ कौन होते हैं? President of India होते हैं, ऑप्शन डी। अब पूछा जा रहा है कि who can appoint a commission to investigate into the condition of SC, ST and OBC, तो कौन कमीशन करता है? President of India करते हैं, ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाएगा। प्रेसिडेंट कितने लोगों को राज्यसभा में नॉमिनेट करते हैं? तो हमें पता है 12 लोगों का नॉमिनेशन राज्यसभा में राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है, ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
Who among the following hold the office during the pleasure of the president? इनमें से किसका कार्यकाल राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट काम करते हैं? तो आंसर हो जाएगा गवर्नर। जो राज्यों के राज्यपाल होते हैं वो प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट काम करते हैं। ठीक है, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आर्टिकल 78 पूछा जा रहा है कॉन्स्टिट्यूशन का किस चीज से डील करता है, तो देखिएगा आर्टिकल 78 के बारे में। आर्टिकल 78 पढ़ने से पहले मैं आर्टिकल 74 के बारे में थोड़ी सी बात करना चाहती हूँ, 4 और फाइव, 74 और 75 के बारे में, कि राष्ट्रपति की हेल्प करने के लिए एक काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होगी, मंत्री परिषद होगी, और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का जो हेड होगा वो प्राइम मिनिस्टर मतलब प्रधानमंत्री होंगे, और उनकी नियुक्ति जो है वो राष्ट्रपति करेंगे। ठीक है, अब राष्ट्रपति जैसे कि कोई मुद्दा है, किसी मुद्दे पर डिस्कशन कराना है तो राष्ट्रपति बोल सकते हैं कि आज पार्लियामेंट जो है वो इस मुद्दे पर डिस्कशन करेगा, और अपनी जो भी मतलब एग्जीक्यूटिव पावर का यूज़ करते हुए, अ, क्वेश्चन पूछ सकते हैं प्राइम मिनिस्टर से कि क्या डिस्कशन चल रहा है पार्लियामेंट में। तो ये सारी पावर भी आर्टिकल 78 में लिखी गई हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा, president power to get information from the council of minister, मंत्री परिषद से इंफॉर्मेशन लेने का अधिकार राष्ट्रपति के पास है आर्टिकल नंबर 78 में। ठीक है, if the president want to resign from office, अगर राष्ट्रपति, अ, रेजिग्नेशन इस्तीफा देना चाहते हैं तो वो किसको लिखेंगे? तो सही आंसर हो जाएगा वाइस प्रेसिडेंट को लिखेंगे, ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। When parliament is not in session, the president can promulgate an ordinance which is to be ratified by parliament within. अगर, अ, सेशन ना चल रहा हो, लोकसभा और राज्यसभा का सत्र ना चल रहा हो, तो उस केस में आर्टिकल नंबर 123 का यूज करके अध्यादेश ऑर्डिनेंस इशू करने का अधिकार राष्ट्रपति को होता है, लेकिन ऑर्डि-, ऑर्डिनेंस को रेटिफाई कराने, करना पड़ता है कब? जैसे ही सेशन की शुरुआत होती है, 6 week from the reassembly of parliament. Option A बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो बड़ा आसान सा प्रश्न था, पहले भी डिस्कशन किया है। पूछा गया है कि इनमें से कौन से, अ, कब जो है वो पॉकेट वीटो का यूज़ किया है, तो हमें पता है कि इंडियन पोस्ट ऑफिस जो अमेंडमेंट बिल था उसमें पॉकेट वीटो का यूज़ या जेवी वीटो का यूज़ किया गया था ज्ञानी जैल सिंह जी के द्वारा। The president of India is, is elected by an electoral collegium comprises of. अब यहाँ पे पूछा गया है कि राष्ट्रपति का चुनाव जो है उसमें कौन-कौन पार्टिसिपेट करते हैं, तो अभी हमने देखा था कि elected member of Lok Sabha and state legislative assembly, बिल्कुल सही बात है। Elected member of both houses of parliament and state legislative assembly, सही बात है। ऑप्शन बी एक्यूरेट है, तो ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। The maximum age prescribe for election as president, कोई भी व्यक्ति के लिए मैक्सिमम एज क्या है प्रेसिडेंट के लिए, तो मैक्सिमम कोई भी लिमिट नहीं है और मिनिमम 35 है, तो मिनिमम 35 है और मैक्सिमम के लिए कोई भी लिमिट नहीं है, तो नो लिमिट आ जाएगा option A.
This is the question of the day. Impeachment of president can be initiated in. जैसे कि आर्टिकल नंबर 61 में मैंने बताया कि इम्पीचमेंट की प्रक्रिया के बारे में बताया गया है। तो इम्पीचमेंट मतलब राष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया कहाँ से शुरू होगी? केवल लोकसभा से, केवल राज्यसभा से, किसी भी हाउस से या सुप्रीम COURT से? तो इसका आंसर आप हमको कमेंट सेक्शन में देंगे। So thank you so much, हम मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Take care.